इलेक्ट्रिक व्हीकल का क्रेज लगातार बढ़ता जा रहा है और अब नई स्टार्टअप कंपनियां भी इन वाहनों के क्रेज को कैश करा रही है। पहले ज्यादातर कंपनियां टू व्हीलर और थ्री व्हीलर को मार्केट में लॉन्च कर रहे थे, लेकिन अब कई कंपनियां भारी सामान को एक जगह से दूसरी जगह लाने के लिए ई लोडर पेश कर रही है। ये ज्यादा बड़े भी नहीं होते हैं और छोटे भी नहीं होते, लेकिन ये शॉर्ट डिस्टेंस में भारी भरकम सामान को लाने और ले जाने के लिए बनाए गए हैं। गाइस, पेट्रोल डीजल से छुटकारा पाने के लिए अब कई नई और पुरानी कंपनियां ई लोडर को लॉन्च कर रही है और ये व्हीकल डीजल के मुकाबले लगभग साठ प्रतिशत तक कम प्रदूषण करेगा। इलेक्ट्रिक ई लोडर डीजल से चलने वाले कमर्शियल वाहनों को कड़ी टक्कर देगा, जिनकी रनिंग कॉस्ट भी ज्यादा होती है और साथ ही उनसे प्रदूषण भी बढ़ता है। इसी को चलते आज हम दिखाने वाले हैं टॉप थ्री ई लोडर। उम्मीद है आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी, तो देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। Taark H T V tipper electric loader. Tamil Nadu की स्टार्टअप कंपनी टार्क ने वन टन वेट उठाने वाला off road heavy tipper launch किया है। टार्क पीरीवू पोलाची की कंपनी है जो हैवी व्हीकल बनाने के लिए जानी जाती है। कंपनी के सीईओ ने कहा है कि कस्टमर जिस तरह से लोडर या टिपर बनाना चाहते हैं, इसी तरह कस्टमाइज इलेक्ट्रिक लोडर बना सकते हैं। ये लोडर थ्री वेरिएंट्स जैसा कि standard hydraulic tipper, operated tipper और पंप ऑपरेटिंग टिपर के साथ कस्टमाइज वेरिएंट में अवेलेबल है। Taark H T V tipper electric loader में आपको छह फीट का लंबा डेंक मिलेगा, जिसमें आप ज्यादा से ज्यादा सामान एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकते हैं। कंपनी के अनुसार ये व्हीकल ई कॉमर्स का बिजनेस करने वाला कारोबारियों की जरूरतों को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है। लास्ट माइल ट्रांसपोर्टेशन में कस्टमर को क्रिटिकल सॉल्यूशन के साथ इस कैटेगरी में बेस्ट टेक्नोलॉजी दी है। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस ऑफ रोड लोडर में 2000 वोल्ट बीएलडीसी मोटर दी गई है। टार्क एक ऑफ रोड व्हीकल है जिसे इसकी top speed 30 kilometre per hour की है, यानी एक लो स्पीड व्हीकल है। इसके अलावा इस लोडर में 60 वोल्ट 100 एम्पियर की लेड एसिड बैटरी दी गई है, जिसे एक बार फुल चार्ज करके 60 से 70 किलोमीटर तो नॉन स्टॉप चला सकते हो। लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये लोडर 1100 केजी का मैक्सिमम लोड उठा सकता है। इसके अलावा लोड या वजन पहियों में ट्रांसफर करने के लिए और गाड़ी के घूमने वाले पुर्जे को कनेक्ट या सपोर्ट करने के लिए एच टी वी लोडर में 52 इंच की एक्सल दी गई है। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इस लोडर में ड्रम ब्रेक्स और हैंड ब्रेक्स दिया गया है। एच टी वी लोडर के फ्रंट में 12 इंच और रियर में 14 इंच के टायर दिए गए हैं। डायमेंशन की बात करें तो ये लोडर 14 फीट लंबा, चार फीट चौड़ा और चार दशमलव दस फीट ऊंचा है। इसके अलावा इस लोडर में लिफ्ट दी गई है, जिसकी मदद से हैवी सामान को आसानी से उतारा जा सकता है। इसके साथ आठ फीट का व्हील बेस और सात इंच का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। इस लोडर को ऑपरेट करने के लिए कोई केबिन नहीं दी गई है। इसके अलावा लाइट, हॉर्न और कोई एक्सेसरीज भी नहीं दी है, लेकिन आप ऑप्शनल में लगवा सकते हो। कीमत की बात करें तो इस ओपन लोडर को एक लाख साठ हजार रूपए में खरीद सकते हो। Tipper nine wheel cargo dumper. चीन की स्टार्टअप कंपनी ने अपने घरेलू बाजार में double axle nine wheel tipper launch किया है। ये दिखने में दूसरे व्हीकलों से काफी अलग है। इसका लुक भारत में मौजूद टेलर टेर जैसा दिखाई देता है।
Tipper cargo dumper में 12 इंच के नौ टायर दिए गए हैं। इस कार्गो डंपर के फ्रंट या रियर में ड्रम ब्रेक दिया गया है। इस कार्गो व्हीकल में आपको अबाउट छह या आठ फीट का लंबा डेक मिलेगा, जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा सामान एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकेंगे। कंपनी के अनुसार ये व्हीकल ई कॉमर्स का व्यवसाय करने वाले कारोबारियों की जरूरतों को ध्यान में रखकर डिज़ाइन किया गया है। इस व्हीकल में single cylinder four stroke water cooled petrol engine लगाया गया है। इसके अलावा कार्गो के रियर में डुअल लिफ्ट दी गई है, जिसकी मदद से भारी भरकम सामान आसानी से उतारा जा सकता है। Tipper cargo dumper को 60 किलोमीटर पर आवर के टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हो। लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो ये व्हीकल 2000 केजी का मैक्सिमम लोड उठा सकती है। इसके अलावा उसमें five forward gear and one reverse transmission दिया गया है। इसमें 12 वोल्ट 28 एम्पियर की बैटरी दी गई है। सस्पेंशन सिस्टम की बात करें तो इसके फ्रंट में शॉक अब्जॉर्बर विथ स्प्रिंग और रियर में seven pieces leaf spring full floating booster है। Tipper cargo dumper को एक लाख अस्सी हज़ार रुपए में खरीद सकते हो। Lohia Narain cargo three wheeler. UP की स्टार्टअप कंपनी लोहिया ऑटो ने नरेन नाम से कार्गो थ्री व्हीलर लॉन्च किया है। Lohia Narain cargo three wheeler advance technology के साथ आता है, जो एक्सेलेंट परफॉर्मेंस देता है। लोहिया कंपनी ने इसे B S six emission norms के अनुसार लॉन्च किया है। नरेन कार्गो एक पावरफुल थ्री व्हीलर है। इस थ्री व्हीलर को शानदार तरीके से डिज़ाइन किया गया है, ताकि एक बार में हर किसी को पसंद आ जाए। इस कार्गो थ्री व्हीलर को मैक्सिमम ग्रेडिबिलिटी और सात फीट के अच्छे टर्निंग रेडियस के साथ मैन्युफैक्चरर किया गया है। नरेन कार्गो के रियर में डेक दिया गया है, जो चार फीट लंबा, तीन फीट चौड़ा और दस इंच ऊँचा है। इसके डेक में कार्टून्स, आइसक्रीम शॉप, सिलेंडर्स और वाटर बोटल्स वगैरह आसानी से रख सकते हो। इसके अलावा कार्गो के डेक को तीनों साइड से ओपन कर सकते हो। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस कार्गो थ्री व्हील में 1950 वोट की बीएलडीसी मोटर दी गई है। नरेन कार्गो थ्री व्हीलर को 25 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से दौड़ा सकते हो। इसके अलावा इस कार्गो थ्री व्हीलर में 105 एच की बैटरी दी गई है, जिसे एक बार फुल चार्ज करके 100 किलोमीटर तो नॉन स्टॉप चला सकते हो। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इस टाइप में पार्किंग ब्रेक के साथ फ्रंट और रियर में ड्रम ब्रेक्स दिया गया है। नरेन कार्गो थ्री व्हीलर के फ्रंट में हेडलाइट, टर्न इंडिकेटर और रियर में टेल लाइट दी गई है। इसके अलावा कार्गो थ्री व्हीलर में हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन और लीफ स्प्रिंग रियर सस्पेंशन के साथ आता है। इस थ्री व्हील में सत्रह इंच के तीन टायर दिए गए हैं। लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो यह व्हीकल 320 केजी का मैक्सिमम लोड उठा सकती है। डायमेंशन की बात करें तो इस व्हीकल की लेंथ नौ फीट, विथ तीन फीट और हाइट पाँच फीट दी गई है। इसके साथ wheel base six feet, ground clearance eight inch और टर्निंग रेडियस सेवन फीट का दिया गया है। इस कार्गो थ्री व्हीलर की कीमत इक्यानवे हज़ार रूपए है, जो कस्टमर की सुविधा को ध्यान में रखकर रखी गई है। तो दोस्तों ये थी top three cargo vehicle. Video पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल Tech Expert को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.